Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, महानिदेशक स्कूल शिक्षा की समीक्षा बैठक दोस्तों होने जा रही है। हमेशा की तरह इस माह के अंत में 30 नवंबर 2021 को पूर्वाह्न 11 बजे दोस्तों ये समीक्षा बैठक होगी और ये समीक्षा बैठक एनआईसी में होगी। बाकायदा लिंक शेयर किया जाएगा जिससे समस्त जिला के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय दोस्तों जुड़ सकेंगे। अब बेसिक शिक्षा में जो योजनाएँ हैं, जो कार्यक्रम हैं, उनकी किस रूप में प्रगति हुई है, इसकी समीक्षा होती है। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि बेसिक शिक्षा यानी बुनियादी शिक्षा में कौन-कौन सी योजनाएँ और कार्यक्रम इस समय संचालित हैं और एजेंडावार जो समीक्षा होनी है दोस्तों वो क्या है। दोस्तों ये पत्र प्रेषित हुआ है महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय से। प्रेषक इसके हैं महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक बेसिक समस्त मंडल उत्तर प्रदेश और जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश। पत्रांक सर्व शिक्षा नियोजन मासिक समीक्षा बैठक 4201 पत्र की संख्या है। दिनांक 18 नवंबर 2021 को ये जारी हुआ है। विषय बेसिक शिक्षा के अंतर्गत कार्यक्रमों योजनाओं की मासिक समीक्षा के संबंध में। महोदय महोदया, बेसिक शिक्षा के अंतर्गत संचालित कार्यक्रमों योजनाओं के क्रियान्वयन की प्रगति की समीक्षा दिनांक 30 नवंबर 2021 को पूर्वाह्न 11 बजे से वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से की जाएगी। बैठक का एजेंडा निम्नवत है। पहला जो एजेंडा है वो बेसिक शिक्षा निदेशालय से संबंधित दोस्तों बिंदु हैं और इस बिंदु में पहला जो पॉइंट है, निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों से संबंधित लंबित देनदारियों की सूचना निर्धारित प्रारूप पर। दूसरा है, दिनांक 30 सितंबर 2021 को अध्ययनरत छात्र छात्राओं की जिलाधिकारी से अनुमोदित संख्या की प्रगति निर्धारित प्रारूप पर। तीसरा है, वित्तीय वर्ष 2020-21 में कक्षा 1 से 8 तक के छात्र छात्राओं को उपलब्ध कराए गए निःशुल्क स्कूल बैग की स्थिति निर्धारित प्रारूप पर। चौथा है, वित्तीय वर्ष 2018-19 में परिषदीय विद्यालयों में यूपीपीसीएल के माध्यम से कराए गए विद्युत कनेक्शन की सूचना गूगल शीट पर अपलोड किए जाने की प्रगति। पांचवा है, ऑनलाइन माध्यम से मान्यता आवेदन पत्रों के निस्तारण की स्थिति। और छठा है, सौ आकांक्षात्मक विकास खंडों से संबंधित सूचना की प्रगति। सातवां है, माननीय न्यायालयी वादों में प्रतिशपथ पत्र दाखिल किए जाने की प्रगति की समीक्षा। अब दूसरा जो एजेंडावार बिंदु दोस्तों है वो है मध्याह्न भोजन प्राधिकरण से संबंधित बिंदु है।
इसमें पहला पॉइंट है वर्ष 2020-21 में खाद्य सुरक्षा भत्ता वितरण की स्थिति, छिहत्तर दिन, उनचास दिन, 138 दिन और अंत में 124 दिवस। दूसरा बिंदु है रसोईया मानदेय भुगतान की स्थिति। तीसरा है विद्यालयों के खातों में परिवर्तन लागत हस्तांतरण की स्थिति। चौथा है खाद्यान्न लागत बिलों के भुगतान की स्थिति और अंत में परिवहन लागत बिलों के भुगतान की स्थिति। आ जाते हैं दोस्तों सामुदायिक सहभागिता, इसमें क्या बातें हैं। इसमें पहला पॉइंट है शैक्षिक सत्र 2020 21 22 में निःशुल्क पाठ्य पुस्तकों के आपूर्ति एवं भुगतान की स्थिति। दूसरा है शैक्षिक सत्र 2020 21 डैश बाईस में निःशुल्क पाठ्य पुस्तक ढुलाई हेतु अवमुक्त की गई धनराशि संबंधी उपभोग प्रमाण पत्र। तीसरा है वर्ष 2021-22 में शारदा कार्यक्रम के अंतर्गत आउट ऑफ स्कूल बच्चों का चिन्हांकन एवं शत प्रतिशत नामांकन तथा पोर्टल पर अपलोड कराया जाना। चौथा है विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम हेतु नोडल अध्यापकों की प्रशिक्षण की स्थिति। पांचवा है विशेष प्रशिक्षण कार्यक्रम का संचालन तथा बच्चों को उपलब्ध कराई जाने वाली सामग्री की स्थिति। छठा है विद्यालय विकास योजना की स्थिति। और सातवां दोस्तों है विद्यालय प्रबंध समिति की बैठकों का अनुश्रवण एवं बैठक के कार्यवृत्त की स्थिति। आठवां है डीबीटी के माध्यम से प्रेषित धनराशि के उपभोग की स्थिति। अब निर्माण कार्य एवं ऑपरेशन कायाकल्प आ गया चौथा हेड। वर्ष 2020-21 में विद्यालयों हेतु स्वीकृत फर्नीचर क्रय प्रक्रिया आपूर्ति की प्रगति। ऑपरेशन कायाकल्प के अंतर्गत विद्यालयों में 19 पैरामीटर से संतृप्तिकरण की प्रगति। तीसरा बिंदु वित्तीय वर्ष 2020-21 के निर्माण कार्यों की प्रगति एवं कार्यपूर्ति प्रमाण पत्र की समीक्षा। चौथा है जीर्ण शीर्ण भवनों की नीलामी एवं ध्वस्तीकरण की प्रगति। पांचवा है वित्तीय वर्ष 2020 21 22 के स्वीकृत निर्माण कार्यों हेतु प्रेषित धनराशि हस्तांतरण एवं कार्यारंभ की प्रगति। छठा है कंपोजिट ग्रांट की स्थिति वर्ष 2020-21 एवं 21-22। दोस्तों आगे चलते हैं, गुणवत्ता शिक्षा का हेड जो है उसमें पहला बिंदु है शिक्षकों के प्रशिक्षण की कार्य योजना क्या है। दूसरा है एआरपी का सिलेक्शन, एआरपी का चयन, सहयोगात्मक पर्यवेक्षण की प्रगति एवं पर्यवेक्षण आख्याओं के अनुपालन की स्थिति। तीसरा है विद्यालयों में रेमेडियल टीचिंग के संबंध में कार्य योजना। चौथा है शिक्षक संकुल की बैठक हेतु कार्य योजना। पांचवा है दीक्षा ऐप के माध्यम से शिक्षकों के प्रशिक्षण की प्रगति। छठवां है मासिक केपीआई यानी की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स में निर्धारित गतिविधियों के क्रियान्वयन की प्रगति। सातवां है स्पोर्ट्स अनुदान के अंतर्गत प्रेषित की जा रही धनराशि एवं निर्देश के अनुसार कार्य योजना का निर्माण। आठवां है शिक्षक अनुदान यानी टीएलएम के संबंध में कार्य योजना।
दोस्तों, बालिका शिक्षा पे आ जाते हैं। बालिका शिक्षा में पहला बिंदु है रिक्त पदों की पूर्ति, पदवार पदस्थापन का विवरण। दूसरा है कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय में उच्चीकृत बालिका छात्रावास एवं एकेडमिक ब्लॉक के निर्माण की विद्यालयवार प्रगति। तीसरा है स्पिल ओवर के अंतर्गत स्वीकृत कार्यों की पूर्ति एवं धनराशि का उपभोग किए जाने की स्थिति। चौथा है वर्ष 2021-22 में स्वीकृत नवीन निर्माण कार्य केजीबीवी में भूमि की उपलब्धता चिन्हांकन का विवरण। पांचवा है वर्ष 2021-22 में आवर्तक अनावर्तक बिडिंग गार्ड रूम बृहत मरम्मत एवं चहार दीवारी मद में अवमुक्त धनराशि के उपभोग की स्थिति। और दोस्तों सातवां हेड जो कि महत्वपूर्ण है समेकित शिक्षा, इसमें पहला बिंदु है दिव्यांग बच्चों की you DISE plus 2020-21 में डाटा एंट्री की प्रगति। दूसरा है दिव्यांग बच्चों हेतु मुद्रित सुगम वर्कशीट्स की आपूर्ति एवं वितरण की स्थिति। तीसरा है एमलिको मेजरमेंट डिस्ट्रीब्यूशन कैंप की सूचना। चौथा है होम बेस्ड एजुकेशन हेतु लर्निंग मटेरियल क्रय एवं वितरण की प्रगति। पांचवा है ब्रेल स्टेशनरी मटेरियल एवं लो विजन किट क्रय एवं वितरण की प्रगति। छठा है मेडिकल असेसमेंट के आयोजन की स्थिति। सातवां है नवीन स्पेशल एजुकेटर्स के चयन की स्थिति। और आठवां स्टाइपेंड हेतु दिव्यांग छात्राओं की अनुमोदित सूची। अधिष्ठान में दोस्तों आते हैं एजेंडा, यानी अधिष्ठान से संबंधित एजेंडा है। पहला है जिला परियोजना कार्यालय में कार्यरत आबद्ध कार्मिकों के संबंध में सूचना प्रगति। दूसरा है ब्लॉक संसाधन केंद्र पर कार्यरत आबद्ध कंप्यूटर ऑपरेटर सहायक लेखाकार के संबंध में प्रगति। तीसरा है ब्लॉक एमआईएस कोऑर्डिनेटर के आबद्धीकरण के संबंध में प्रगति। चौथा है सहायक वित्त एवं लेखाधिकारियों के कार्यरत होने के संबंध में सूचना। और नौवां एजेंडा है एमआईएस एवं मानव संपदा। पहला बिंदु है you DISE plus 2021-22 के अंतर्गत जनपद के कक्षा एक से बारह तक के सभी प्रबंधन के विद्यालयों का शुद्ध एवं सही डीसीएफ भरे जाने की तैयारी। दूसरा है मानव संपदा पोर्टल पर शिक्षकों की अवशेष सेवा पुस्तिकाओं तथा शैक्षिक अभिलेख अपलोड किए जाने की प्रगति। तीसरा है वर्ष 2018-19, 19-20 का जनपदवार इंडिकेटर्स पीजीआई पोर्टल पर भरे जाने की स्थिति। और चौथा है डीपीओ मैनेजमेंट के अंतर्गत E I E N I S cell हेतु अवमुक्त की गई धनराशि के सापेक्ष दिनांक 30 नवंबर 2021 तक उपभोग प्रमाण पत्र। और दसवां दोस्तों वित्तीय व्यवस्था है। इसमें पहला बिंदु है जिला परियोजना कार्यालय में से पीएफएमएस प्रणाली के माध्यम से विभिन्न मदों में अवमुक्त धनराशि का एसएमसीज द्वारा किए गए मदवार व्यय चेक के माध्यम से का पीएफएमएस पोर्टल पर ईट एमआईएस अपलोड किया जाना। दूसरा है वित्तीय वर्ष 2020-21 दिनांक 1 अगस्त 2020 से दिनांक 31 मार्च 2021 तक किए गए मदवार व्यय का ईट एमआईएस अपलोड करना।
वित्तीय वर्ष 2021-22 दिनांक 1 अप्रैल 2021 से अद्यतन किए गए मदवार व्यय का ईट एमआईएस अपलोड करना। चौथा है वित्तीय वर्ष 2021-22 में राज्य परियोजना कार्यालय द्वारा समग्र शिक्षा, प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत अवमुक्त धनराशि के सापेक्ष प्रबंध पोर्टल के अनुसार माह अक्टूबर 2021 तक के व्यय की समीक्षा। और पांचवा बिंदु है सीए ऑडिट तथा आंतरिक संप्रेक्षा संबंधी निर्देश समीक्षा। उक्त के संबंध में आपको निर्देशित किया जाता है कि उपर्युक्त एजेंडा बिंदुओं पर पूर्व प्रेषित प्रारूपों पर अद्यतन सूचना राज्य परियोजना कार्यालय के email S S A U P planning M I S at the rate of Gmail dot com पर दिनांक 24 नवंबर 2021 तक उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। तथा जनपद के एनआईसी कार्यालय में दिनांक 30 नवंबर 2021 को पूर्वाह्न 11 बजे से आयोजित ऑनलाइन समीक्षा में सभी संबंधित अधिकारियों के साथ प्रतिभाग करना सुनिश्चित करें। भवदीय श्रीमती अनामिका सिंह, महानिदेशक स्कूल शिक्षा। ये जो पत्र है दोस्तों, इस सक्षम अधिकारियों को प्रेषित भी हुआ है। प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा उत्तर प्रदेश शासन को, जिला अधिकारी एवं अध्यक्ष जिला शिक्षा परियोजना समिति समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को, मुख्य विकास अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ को, सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज को, वित्त नियंत्रक राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ को, वित्त नियंत्रक मध्यान्ह भोजन प्राधिकरण लखनऊ, वित्त नियंत्रक बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज, वरिष्ठ सलाहकार फर्स्ट एंड सेकंड राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ, विधिक परामर्शी राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ, प्रशासनिक अधिकारी राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ को आवश्यक व्यवस्था हेतु। और बारहवें नंबर पर समस्त यूनिट प्रभारी राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ को इस निर्देश के साथ प्रेषित कि अपने से संबंधित एजेंडा बिंदुओं पर संकलित जनपदवार सूचना नियोजन यूनिट को दिनांक 25 नवंबर 2021 तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे बैठक हेतु बुकलेट तैयार की जा सके। तेरहवें नंबर पर senior system analyst analyst sorry राज्य परियोजना कार्यालय लखनऊ को इस निर्देश के साथ प्रेषित कि एनआईसी से समन्वय करते हुए वीडियो कॉन्फ्रेंस हेतु कक्ष का आरक्षण एवं प्रस्तुतिकरण की आवश्यक व्यवस्था सुनिश्चित करें। और अंत में व्यक्तिगत सहायक राज्य परियोजना निदेशक लखनऊ। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन, लेटेस्ट अपडेट्स आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें, अपने जैसे दोस्तों तक शेयर करें। लेकिन दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.